बाई यो बहनो 21 सदी में देश को आगे बढ़ाने में हमारी युवा शक्ति का माहत्व है क्या भारत ये सपना नहीं दे सकता कि हम दुनिया में स्टार्ट अप की दुनिया में भारत नंबर एक पर पहुचेगा ये कलिप 2015 के इंडिपेंडेंस डे की है जहां हमारी कंट्री में पहली बार स्टार्ट अप से रिलेटेड कोई कॉई कॉन्वर्सेशन चाल हुई थी लोगों को ये लग रहा था कि जिस तरह ये बात एक हवा के जोके की तरह आई है उसी तरह चली जाएगी बट ऐसा नहीं हुआ 16 जनवरी 2016 को दिल्ली के विज्यान भवन से गवर्मेंट ने स्टार्ट अप इंडिया का एक्शन प्लैन लॉंच किया गवर्मेंट ने ऐसे कई और स्टेप्स लिये और अगर इन सारी चीजों को आज हम फास्ट फॉर्वर्ड करते हैं तो जहां 2014 में सिर्फ 400 स्टार्ट अप्स थे वहीं आज 84,000 से भी जादा स्टार्ट अप्स हैं इस स्टार्ट अप एको सिस्टम बन चुका है और जल्दी इंडिया चाइना को भी पीचे छोड़ने वाला है अब यहां पर कुछ सवाल उठते हैं जहां एक तरह प्रॉफिट एक डर्टी वर्ड माना जाता था वहीं आज हम अंत्रपनर्शिप एरा में कैसे एंटर हो आए और आज रिशेशन जैसे महौल में इन स्टार्ट अप्स को फ्यूचर में किन किन चैलेंजिस का सामना करना पड़ेगा आई चलिए इस वीडियो में जानते हैं दिस यह इंडिया टर्न सेविंटीफाइब और यहां स्टार्ट अज भारत दूनिया का तीसरा बड़ा स सिस्टेम बन गया है भारत के टीर 2 और टीर 3 शहरों में भी स्टार्ट अप्स उभर करके आए हैं इनियन स्टार्ट अप्स और एजिंग एवरिथिंग फ्रम फूट दिलिवरी तो ट्रांस्पोर्ट तो होस्पिटालिटी तो मेडिकल टीच्मेंट तो टूरिजम जिस तरह की पिक्चर हमें आज देखने को मिलती है वह आज से कुछ साल पहले नहीं थी इसको डीटेल में समझने के लिए हम टाइम में थोड़ा पीछे जाते हैं पहले ही इंडस्ट्रिलाइजेशन की ट्रेन दो बार मिन्स खर चुका है एक तो इंडिपेंडेंस के पहले और दूसरी इंडिपेंडेंस के बाद British colonial rule के अंडर इंडिया को de-industrialization से गुजरना पड़ा 17th century में इंडिया का 24.4% contribution था world economy में बट 1950s आते आते ये सिर्फ 4.2% रह गया हमारी textile और handicraft industry के बज़े से 1750 में इंडिया का industrial export 25% से भी जादा था बट वो भी 19th century में आते आते सिर्फ 2% रह गया और बाकी जो कमी रह गई थी वो independence के बाद नहरू जी की socialist policies ने पूरी कर दी थी नहरू जी के लिए profit एक dirty word बन गया था ये मैं नहीं कहता ये उनके ही शब्द है जब J.R.D. टाटा जी ने नहरू जी से का था कि हमें public sector को profitable बनाने की जरूरत है then he replied never talk to me about the word profit it is a dirty word हम ये deny नहीं करते कि नहरू जी ने देश के लिए बहुत कुछ किया है बट ये वी fact है कि उनकी socialist policies ने entrepreneurs की पूरी generation को ही destroy कर दिया क्योंकि ये government के आत में होता था कि किसको business open करने के लिए license देना है किसको नही government हर एक sector को खुदी control करती थी private player को business open करने के लिए license ही नहीं दिया जाता था और फिर आये 1991 के economic reforms जिसने license राज को खतम कर दिया था और वहाँ से हमारी economy open होना चाल हुई बट अभी भी entrepreneurs को कई huddle से गोजनना पड़ता था क्योंकि country में inspector राज अभी भी था government का उन sectors में भी काफी interference था जिन sectors में जरूरत भी नहीं थी और ऐसे कई rules and regulations थे जिनके वज़े से businesses grow नहीं कर पाते थे for example labor loss country में total 52 labor loss थे जो कि central government के अंडर आते थे और यही नहीं ऊपर से 150 labor loss ऐसे थे जो कि state government के अंडर आते थे total 200 labor loss इतने सारे labor loss होने के वज़े से businesses के लिए possible ही नहीं था कि वो 100% labor loss अपनी organization में implement कर सकें और उन में से 20% तो violet हो जाते थे अब ऐसे ही over baggage laws and regulation के वज़े से जो छोटे businesses होते थे वो कभी बड़े ही नहीं बन पाते थे और पछले 10 से 15 सालों में जो changes आये हैं और especially मोदी जी के आने के बाद वो commendable है और यह मैं मेरे मन से बनाई हुई बाते नहीं बोल रहा हूँ आप खुदी देख लेजिए जहां 2014 में सिर्फ 400 registered startups थे वही आज 2022 में 84,000 से भी जादा registered startups है 2014 तक सिर्फ 4 unicorn startup थे वही आज 2022 तक आते आते 108 यूनिकॉन startup हो चुके हैं जहां 2014 में इंडिया ease of doing business की list में 190 countries में से 134th number पे आता था वही आज इंडिया 63 number पे आता है and most importantly इन startups ने country में आज तक 8.2 lakhs job generate कर दिये और surprising बात तो यह है इन में से 50% startups ऐसे हैं जिन में women entrepreneurs हैं 50% startups हैं जो tired 2 और tired 3 cities से belong करते हैं and इंडिया की total district में से 640 districts ऐसी हैं जिन में at least एक startup तो है अब आपके मन में एक सवाल चल रहा होगा कि current government ने ऐसा क्या करा जिससे की entrepreneurship की वेब जा गी so let's figure out government ने entrepreneurship और startups को promote करने के लिए startup India, stand up India, atal innovation mission, digital India, आतमनरवर्वर्व भारत जैसे कई और initiative लिए अगर इन सारे initiatives को हम एक एक करके समझेंगे तो यह सब बहुत complex हो जाएगा इससे वहतर यह है कि हम simple example की थुरू nut cell में यह समझते हैं कि government ने आकर कार इने startups की problem को कैसे solve किया इंडिया के पास एक natural advantage है young population का और government ने इस advantage को identify तो कर लिया था बट इस population के पास कुछ common problems थी जिसकी वज़े से ये लोग startup open नहीं कर पाते थे So for example, back then 2014 के पहले अगर किसी को एक startup open करना होता था तो पहले कोई road में present नहीं था एक idea को एक viable product बनाने के लिए और कई ऐसे laws and regulations थे जिसकी वज़े से business open करने की process time taking और complex हो जाती थी और initial stage में funding के लिए ना government से support मिलता था और ना ही investors से और अगर थोड़ा बहुत भी profit कमा लिया तो आदा profit तो government को tax में देना पड़ता था और अगर business fail हो जाता था तो सालों लग जाते थे winding up की process में बट आज condition change हुए है start-ups को hand holding support और roadmap प्रोवाइड करने के लिए government ने across the country innovation center, start-up center, incubator set-up करे हैं ये सारे लोग start-up को idea generation, education, mentorship, seed funding और overall grow करने में मदद करते हैं अब जो start-ups की सबसे बड़ी problem थी labor loss और environmental loss की government ने इसको भी solve कर दिया है अब start-up India की app और website के through start-up 9 labor loss और 3 environmental loss को self certify कर सकते हैं initial stage पे funding raise करने के लिए government ने start-up India seed fund scheme को launch किया है अगर आपके पास कोई innovative और problem solving idea है तो आप initial stage पे इस scheme के under funding raise कर सकते हो start-ups की success rate कम होने की वज़े से पहले investor initial stage पे start-ups में invest नहीं करते थे बट अब investors को motivate करने के लिए government ने 3 साल के लिए capital gain tax को माफ कर दिया है taxation के मामले में government ने start-ups का भी ध्यान रखा है government ने किसी भी 3 साल के लिए income tax को हटा दिया है और start-ups पे पहले investor से पैसा raise करने पे 30% का angel tax लगता था वो भी अब government ने हटा दिया है जैसा कि मैंने आपको बताया था कि start-ups की success rate बहुत कम होती है इसलिए founder और investors के लिए ही important हो जाता है कि company के failure के बाद कितने जल्दी company बंद हो इसलिए government ने insolvency and bankruptcy code को introduce करा पहले जहाँ सालों लग जाते थे एक business को बंद करने में बट इस step के बाद अब 90 days में company बंद कर सकते हैं business open करने से लेकर close करने तक का time government ने multifold कम कर दिया है और अगर government start-ups को ऐसी support करती गई तो इंडिया जल्दी world का largest start-up ecosystem बन जाएगा और इंडिया को superpower बनने से कोई नहीं रोख सकता यह सब सुनने के बाद आपको भी ऐसा ही लग रहा होगा बट ऐसा नहीं है जितनी fruitful story हमें यह दिखती है उतनी नहीं है Let's figure out Liquidity constraint was and is the biggest factor for the rise and fall of the new age companies More than 17,000 layoffs this year even at the most valued, most funded new age companies from Ola to Baiju's, Unacademy, Vedantu, Blinkit, Chargebee, the list is getting longer आज इंडिया में 108 unicorn start-ups है जिस में से 44 start-ups last year unicorns बने हैं और overall market condition खराब होनी के वज़े से इस साल सिर्फ 22 start-ups सी unicorn बन पाए बट सर्प्राइज बात तो यह है कि इन 108 unicorns में से सिर्फ 18 to 20 unicorns ऐसे हैं जो कि profitable हैं बागी सारी unicorn start-up cash burning machine हैं अब problem तो यहां आती है कि जो पैसा यह start-up customer acquisition के लिए लगा देते वो पैसा funding winter की वज़े से यह raise नहीं कर पा रहे हैं रशिय यूक्रियन वार और global interest rates increase होने की वज़े से investors start-ups में invest ना करके safer asset classes में shift हो रहे हैं और यह हमें data में भी show होता है जहां 2021 में इंडियन start-up ने 42 billion dollar की record level funding raise की थी वह इन 2022 में इन start-up ने सिर्फ 24 billion dollar की funding raise कर पाई है 2022 की starting तो ठीक होई थी जैनुवरी में इंडियन start-up ने 4.6 billion dollar की funding raise की थी बट नवेंबर आते आते यह funding graph नीचे आता गया और नवेंबर में start-ups को सिर्फ 1.1 billion dollar की funding मिली और इसी funding winter की वज़े से इने start-ups को cost-cutting country पड़ रही है 2022 में total 18,000 employees को नौकरी से निकाल दिया गया है venture capitalist, founders और public report की माने तो funding winter बस अभी start ही हुआ है तो क्या हम यह समझ ले कि इन unicorns की party overroach किये ऐसा नहीं है globally sentiments खराब है और यह problem सिर्फ India तक ही restricted नहीं है बलकि China, US, UK को भी same problem से गुजरना पड़ रहा है और एक तरीके से यह healthy consolidation है फिलिपकार्ट, Paytm, Zometo, OEO जैसे बड़े-बड़े start-ups profitable नहीं है और funding raise करने के लिए यह start-ups अब profitability की तरफ focus कर रहे है INC 42 के estimate के according 2025 तक इंडिया में 1 lakh registered startups होंगे, 250 unicorns से startup होंगे और इंडिया चाइना को पीछे छोड़के second largest startup ecosystem बन जाएगा और यह startups country में 32 lakhs job generate करेगे So that's all for today, इस वीडियो को देखने के बाद आपको यह तो पता लगी गया होगा कि जहां profit को एक debti word की तरह treat किया जाता था, वहीं आज इंडिया चाइना जैसे world leader को पीछे छोड़के एक ऐरा में enter कर चुका है जहां job मागने वालों से ज़ादा jobs देने वाले हैं देखो अगर start-ups के future का तो पता नहीं, बट मेरा future आप ही लोगों के आथ में है तो को like, share, subscribe वैसे कोई जवरजस्ती तो नहीं है लेकिन अगर कर दोगे तो यह चेरे पे smile ऐसी ही बनी रहेगी